दोस्तों क्या आपको भी लगता है हमारी बॉडी में हजार अलाग होल्स होते हैं अगर हाँ तो ये वेडियो केवल आपके लिए ही है तो स्वागत आपका अपने चैनल Facts2Tag पर शुरू करते हैं Facts का सिलसिला दोस्तों तो पहले हम समझते हैं आखिर होल होता क्या है दरसल बात ऐसी है होल को अनोकी चीज नहीं वलकि एक ऐसा सब्द है जो केवल कुछ ना होने को रिप्रेजेंट करता है अगर हम इसे आसान भासा में समझे तो अगर मैं आपसे कहूं दीवाल में छेद है तो जो छेद है ना वो केवल यह रिप्रेजेंट कर रहा है कि इस जंगाव पर कुछ नहीं है और इसी फोर हम होल कह देते हैं अब होल भी दूपरकार के होते हैं पहला ब्लाइंड होल दूसरा पास्थ्रू होल तो आप सोच रहे होंगे कि इन दोनों में क्या अंतर होता है तो मैं बतात होते हैं मगर कुई exit नहीं होता जिससे की पानी अपने आ भी बहार निगल सके वहीं पास्थ्रू होल ऐसे होल होते हैं जिनका entry पॉइंट होता है जैसे के इक पार्ट पर entry होल होता है और वहीं दूसरे पार्ट पर exit होल होता है जिसके कारण उसमें से कोई भी लिक्विड आसानी से फिलो हो सकता है तो बात करते हैं उस कोशन की इसका थमने लेखकर आप इस वीडियो में आए थे एक मानव सरीर में कितने होल होते हैं तो इसका आंसर हमारी बॉडी में लगवग 5 मिलियन ब्लाइंड होल्स होते हैं जो कि हमारे इसकिन के ऊपर रैस्पीरेटर ग्लेंट या फिर स्वेट ग्लेंट के रूप में मौदूद हैं जिने हम ओर्स भी कह देते हैं वही नॉर्मल हुमन बॉडी में साथ पास्थूरू होल्स होते हैं जिसे आप ऐसे भी समझ सकते हैं अगर हम किसी बॉलिंग बॉल पर साथ छित कर दे और उसे धीरे धीरे कर जीवन बॉडी में डेवलप कर दे जैसा है कि आप इस जीरियों में देख सकते हैं तो वही वर्क होगा हमारी बॉडी के पास्थूरू होल्स का लेकिन कुछ केसे में इनकी संख्या नौ तक पहुंच आती है इसका कारण यह है कि कुछ लोगों की आपकी ओवरी सता पर सूपर न्यू मेमरी पंक्रा होता है जो की सिंपिली दो होल्स होते हैं आपके उपर तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपने हमारे चैनल वेक्स्टू टैक को ट्विटर और इंस्ट्राग्राम पर फॉल्व नहीं किया है तो फॉल्व कर दें वीडियो अच्छे लगी तो लाइक करें चैनल पर सब्सक्राइब करें थैंक यू फर वाचिंग दा वीडियो